नमस्कार दोस्तों, मैं Mahesh Patidar Kalyani IAS academy में आपका स्वागत करता हूं। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो हमने जो पिछला टॉपिक पढ़ा था, पिछला टॉपिक हमारा क्या था, अनुपात तथा समानुपात। ये उसी का एक पार्ट है। कई सारी बुक के अंदर ये जो टॉपिक है वो उसके साथ आपको मिल जाएगा। अनुपात समानुपात के अंदर ही आपको इसके सवाल मिल सकते हैं। हो सकता है कि बुक के अंदर आपको एक नया अलग से चैप्टर बना के भी इसको दिया जा सकता है। तो नया जो टॉपिक है वो है आपका साझेदारी, partnership. partnership जो है ये एक तरीके से रेशो के ऊपर बेस्ड है पूरा। जिस तरीके से रेशो होता है, रेशो निकालना होता है, उसी तरीके से इसके अंदर आपका प्रॉफिट का रेशो बनेगा। आप इसके सवाल जो है बुक के अंदर अगर सॉल्व करते हो तो ये दो तीन जगह आपको ये सवाल मिल जाएंगे। रेशो में मिल जाएगा आपको, इस चैप्टर के अंदर मिल जाएगा। कई बार इसका सवाल जो है आपको नंबर सिस्टम सिंप्लीफिकेशन में भी कहीं कहीं दे दिया जाता है। तो सीधा सा है, ये पूरा बेस्ड होता है आपका रेशो के ऊपर। रेशो अगर आपके पास है तो आप उसका प्रॉफिट उसके अकॉर्डिंग बांट सकते हो। कुल मिला के यहाँ पर भी क्या करना है तो आपको उनकी हिस्सेदारी से जो भी प्रॉफिट मिल रहा है वो क्या करना है, उन व्यक्तियों के अंदर बांटना है। अब साझेदारी या partnership को पहले समझ लीजिए थोड़ा सा। partnership क्या होता है? तो partnership का मतलब ये हो गया कि किसी भी काम को एक से ज़्यादा व्यक्ति अगर मिलकर कर रहे हैं तो वो क्या हो गया है, partnership, साझेदारी। कोई भी आप इसमें एग्जाम्पल ले सकते हो। कोई कंपनी अगर चल रही है, कंपनी का अगर, कंपनी के अंदर अगर दो मालिक हैं तो वो partnership हो गई। कोई भी काम अगर आप कर रहे हो छोटा बड़ा, उसमें आप partnership है। आप चाहे कुछ ये मान लीजिए आप रूममेट्स हो, रूममेट भी क्या है, पार्टनर होते हैं। हम बोलते हैं कि हमारा रूम पार्टनर है। रूममेट अगर आपका पार्टनर है तो आप उसमें करते क्या हो, रूम लिया आपने, किराया दिया, तो जो किराया देते हो आप, किराया क्या होता है, आप फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट रख लेते हो। यदि दो पार्टनर है तो आप क्या करते हो, उसे बराबर बराबर बांट देते हो। तो वहां पर भी तो आपने पैसा लगाया है। लेकिन रूममेट के अंदर ध्यान रखना है कि रूम के अंदर आपको कभी भी रिटर्न पैसा नहीं मिलता है। ये वहां पर आपको पैसा नहीं मिलेगा। यहां इस चैप्टर के अंदर उसमें बस यही डिफरेंस है कि वहां पर आपको क्या हो रहा है, वहां पैसा नहीं मिलता है, पैसे के बदले में आपको सुविधा मिलती है। और वह सुविधा अगर दो व्यक्ति आप रहते हो तो दोनों बराबर बराबर यूज कर सकते हो। दोनों क्या करोगे, जो भी आपका पैसा आपने लगाया है उस रेशो में आप उसको क्या करोगे, उस सुविधा को यूज करोगे। इसमें क्या होता है, तो यह है इन्वेस्टमेंट का काम। इसमें आप पैसा लगा रहे हो तो आपको पैसा मिलेगा। अब जिस रेशो में आप पैसा लगाओगे उसी रेशो में आपको पैसा मिल जाएगा। जैसे कि इसके अंदर मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं, दो व्यक्ति हैं ए और बी।
इसने लगाया है पाँच हज़ार रुपये और इसने भी लगाया है पाँच हज़ार रुपये। तो आप इतना बताओ कि इसमें पैसा किसे मिलेगा ज़्यादा? अगर प्रॉफिट की बात की जाए तो प्रॉफिट में किसे पैसा ज़्यादा मिलेगा? तो आप बोलोगे कि सर इसमें तो पाँच हज़ार है, इसमें पाँच हज़ार है, दोनों ने बराबर पैसा लगाया है, तो इनका जो प्रॉफिट का रेशियो है वो भी क्या होना चाहिए, बराबर। क्यों? क्योंकि दोनों का पैसा क्या है, बराबर है। अगर पैसा बराबर है तो इनका प्रॉफिट किस रेशियो में बटेगा, एक अनुपात एक में। ये तो आप सभी समझते हो कि ये एक तरीके से क्या हो गया, तो रूममेट्स जो होते हैं वो बराबर बराबर रेंट देते हैं और बराबर सुविधाओं का यूज करते हैं। कोई कंपनी अगर बराबर पैसे के साथ खोल दी जाए तो उसमें पैसा क्या होगा, उनका जो प्रॉफिट है वो क्या हो जाएगा, बराबर बढ़ जाएगा। अगर यहां पर बात की जाए तो अगर पूंजी की बात की जाए, अगर ये पांच हजार लगा रहा है, मान लो इसने पांच हजार ना लगाते हुए एक ने लगा दिया है पांच और एक लगा रहा है पंद्रह, एक ने कितना लगाया पांच हजार, एक लगा रहा है पंद्रह हजार। अब आप बोलोगे सर ये पैसा ज्यादा लगा रहा है तो उसको पैसे ज्यादा मिलना चाहिए, कितना ज्यादा मिलना चाहिए? तो आप इसमें देखो कि इसने जो पैसा लगाया और इसने जो लगाया उसका अनुपात क्या बन रहा है, एक अनुपात तीन। मतलब इसने तीन गुना पैसा लगाया है तो जो प्रॉफिट इनको मिलेगा उसमें भी इनका रेशियो क्या रहेगा, तीन गुना। ये अगर एक रुपये लगा रहा है, ये तीन रुपये लगा रहा है, तो जो प्रॉफिट जो रहेगा उसमें इसको एक ही रुपया मिलेगा और इसको तीन रुपये मिलेंगे। तो पहली बात तो आपको ये समझ में आई कि इनका प्रॉफिट का जो अनुपात होता है, प्रॉफिट का जो रेशियो होता है, वो पहली बात डिपेंड करता है पूंजी पर। अगर पूंजी बराबर है तो रेशियो बराबर बढ़ जाएगा, अगर वो चेंज है तो रेशियो भी चेंज हो जाएगा। तो पहला काम तो क्या हो गया आपका कि जो इनका प्रॉफिट का रेशियो है वो किस पे डिपेंड करता है, आपका पूंजी पर। दूसरा, अगर इसने लगाया मान लो आठ हजार रुपए और इसने भी लगाया आठ हजार रुपए, तो पूंजी क्या हो गई, बराबर हो गई। मतलब यहां पर इसके अकॉर्डिंग तो आपका रेशियो क्या होना चाहिए, एक अनुपात एक। लेकिन इसने लगाया है पैसा छह महीने के लिए और इसने लगाया मान लो पहले छह महीने के लिए देख लो, अगर छह महीने है और ये भी छह महीने है, मतलब पूंजी भी बराबर समय भी बराबर, तो दोनों का प्रॉफिट भी क्या हो गया, बराबर हो गया। अगर ये सभी बराबर हैं तो रेशियो क्या बनेगा, एक अनुपात एक ही बनेगा। लेकिन अगर ये लगाता है बारह महीनों के लिए तो आप बोलोगे सर इनका पूंजी जो है, कैपिटल जो है वो तो सेम है, उसके ऊपर तो ये डिपेंड नहीं करेगा। आप अब डिपेंड किस पे करेगा, तो इसके समय के ऊपर। समय का रेशियो क्या बन रहा है, तो समय का रेशियो बन रहा है दो अनुपात एक। यदि समय का रेशियो दो अनुपात एक बना है तो ये केवल समय का रेशियो नहीं, ये ओवरऑल इनके इन्वेस्टमेंट का रेशियो है। जो पूंजी इन्होंने लगाई है वो पूंजी तो बराबर थी, तो हमने उसको तो क्या कर दिया, कैंसिल आउट कर दिया है, लेकिन जो समय था वो क्या था, अलग अलग था। तो जिस समय के अकॉर्डिंग इन्होंने पैसा लगाया है उसके अकॉर्डिंग इनका हिस्सा बढ़ गया। तो दूसरी बात यह है कि हमारा जो इन्वेस्ट, जो हमारा प्रॉफिट का जो रेशियो होता है वो डिपेंड करता है समय के ऊपर।
तो पूंजी और समय ये दोनों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होते हैं किसके लिए, आपके जो भी आपका लाभ का अनुपात यहां पर बन रहा है, ये जो लाभ का अनुपात है ये किस पे डिपेंड करता है, पूंजी और समय पर। तो जिस तरीके से पूंजी और समय होगा उसके अकॉर्डिंग आपको ये अनुपात मिल जाएगा। क्लियर है। अब इसमें आपको एक और बात बता देता हूं, कई बार स्टूडेंट ये जो मैंने लिखा है इस तरीके से जो लिखा है मैंने, मैं आपको सवाल लिख के इसी तरीके से बताऊंगा, लेकिन हो सकता है कि आपको इस तरीके से बुक के अंदर मिल जाए। जैसे ये लिखा है, अभी हमने जो लिखा था ये अनुपात आठ हज़ार गुणा छः, इसी तरीके से एक सीक्वेंस में लिखा जाता है, फर्क कुछ नहीं पड़ता है, रेशो वही है। आप अगर ये सोच रहे हो मैंने ऐसे लिखा था तो उससे कोई मतलब नहीं, वो मैंने इसलिए लिखा था कि क्लियरली आपको संख्याएं दिखेगी, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें वहाँ पर नहीं होती है। तो यहाँ भी वही है कि आप कैंसिल करोगे तो या तो आप गुणा करके कैंसिल करो कि बारह आठ छियानवे, आठ छः अड़तालीस, या फिर इस तरीके से कैंसिल करो तो भी आपका रेशो तो वही बनना है। तो कॉमन चीज़ें मतलब जो संख्या कैंसिल हो रही है उसे कैंसिल कर रहे हैं, तो वहाँ पर हम यही चीज़ें करेंगे, तो इन चीज़ों में ज़्यादा कन्फ्यूज़न मत रखना, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें हम इसको सवाल से समझेंगे। तो आइए पहला सवाल देखते हैं। <clears throat> पहले इसको ये जो <coughs> लिखा है फॉर्मूला, इसका वैसे यूज़ कुछ नहीं है, बस कई बार स्टूडेंट के दिमाग में चलता है कि इसके अंदर कोई फॉर्मूला हमने देखा था। फॉर्मूला ये है कि अमाउंट मतलब जो आप पैसा लगा रहे हो और टाइम, इन दोनों के गुणा के द्वारा ही आपका क्या बनता है, प्रॉफिट। एक्चुअल में गुणा करके नहीं बनता है, ये बस इसलिए बता रहा हूं कि जो इनसे रिलेटेड जो सवाल आगे आने वाले हैं, इनसे रिलेटेड सवाल जो आगे मिलेंगे उसके अंदर आपको इनका यूज़ करना है। तो यूज़ इसलिए बता रहा हूं कि जब इन दोनों का गुणा करने पर पी बन रहा है तो आपको अगर अमाउंट निकालना है तो ये टी कहाँ चला जाएगा, पी के बटे में। अगर आपको टी निकालना है तो ए कहाँ चला जाएगा, पी के बटे में। बस ये याद रखो, इसका यूज़ सबसे लास्ट में हम करेंगे। एक दो सवाल इसके हैं, रेशो वाले सवाल आते हैं उसमें, वो आपको सवाल से इजीली समझ में आ जाएगा। हम सवाल करते हैं। सबसे पहला, ए और बी क्रमशः तीस हजार, ए और बी क्रमशः तीस हजार और चालीस हजार रुपये क्रमशः बारह और आठ महीनों के लिए लगाते हैं। ए ने कितने महीने के लिए लगाया है, बारह महीने, और बी ने आठ महीने। यदि कुल लाभ अड़सठ हजार रुपये हो, सिक्सटी एट थाउजेंड, तो आपसे पूछा है कि बी का लाभ क्या होगा। एक बात तो इसमें ध्यान रखना, यहां जो हम समय लिखते हैं वो समय कौन सा आता है, तो जितने समय के लिए आप पूंजी लगा रहे हो वो आपको लिखना है, ये ध्यान रखना। जितने समय के लिए आप पूंजी लगाओगे वो समय यहाँ पे लिखा जाता है, कितने समय के बाद आ रहा है वो मत लिख देना। आगे एक दो सवाल आएंगे इस टाइप के जहां पर समय के बाद वो इंटर होता है, वो बोल देता है कि आठ महीने के बाद आया है, तो आठ महीने के बाद आ रहा है तो यहाँ पर आठ मत लिख देना। वो हम उन, उन चैप्टर उस टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे उन सवालों को, आप बस इसमें इस टाइप को समझो। यहाँ पर इसने क्या बोला है कि तीस हजार रुपये लगा है बारह महीनों के लिए और ये चालीस हजार रुपये लगा रहा है आठ महीनों के लिए।
प्रॉफिट हुआ इनको अड़सठ हजार रुपये। तो आपसे पूछ रहा है कि इसके अंदर बी का हिस्सा क्या है। अगर यहाँ पर इन दोनों का प्रिंसिपल सेम होता, सॉरी इनका जो इन्वेस्टमेंट है, दोनों की पूंजी अगर सेम होती तो डायरेक्ट क्या कर देते हम उसको, तो एक अनुपात एक रहता ही वो, इसके अकॉर्डिंग बांट देते। लेकिन यहाँ पर इनका पूंजी भी अलग है, समय भी अलग है। अब कैंसिल करने का तरीका क्या है, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आप चाहे इसे अनुपात में लिखो या फिर इस तरीके से लिखो, आपको वो चीज़ें कैंसिल करना है जो इनके अंदर कैंसिल हो रही है, या फिर जीरो से जीरो हटा दो, ठीक है, उसके बाद भी आप कैंसिल कर सकते हो। कैसे, तो चार से कैंसिल हो जाएगा तीन बार, चार तिया बारह। नहीं करना है तो आप इसका गुणा कर लो, तो बारह तिया छत्तीस और चार आठ बत्तीस, इसे आप वापस कैंसिल कर सकते हो। ये चार से नौ बार, चार से आठ बार, तो ए और बी का अनुपात जो है वो कितना आया, नौ अनुपात आठ। मतलब ए को नौ रुपए मिलेंगे, बी को आठ रुपए मिलेंगे। कब मिलेंगे, जब इनका लाभ कितने रुपए का हो, सत्रह रुपए का। जब सत्रह रुपए का प्रॉफिट होगा तो ए को नौ रुपए देना और बी को आठ रुपए। लेकिन क्या सवाल आपको सत्रह रुपए प्रॉफिट बता रहा है क्या? उन्होंने क्या बोला है, उनका कुल लाभ कितना है, अड़सठ हजार रुपए। तो सत्रह रुपए जो हैं वो बराबर है किसके, अड़सठ के, तो एक बराबर कितना आ जाएगा, चार हजार रुपए। और अगर एक रुपए बराबर चार हजार रुपए है तो आपसे पूछा है कि बी का हिस्सा कितना है, तो इसमें गुणा कर दो आप चार हजार का, कितना आ जाएगा, चार आठ बत्तीस हजार। तो ये आपका बी का हिस्सा है। ए का हिस्सा अगर पूछेगा तो चार नौ छत्तीस, छत्तीस हजार आपका आंसर हो जाएगा। बहुत इजी चैप्टर है, कोई इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन वाला काम नहीं है। इसका ध्यान रखना कि हमने क्या किया है, तो ये कैंसिल आउट किया है। गुणा करके कैंसिल करो या फिर पहले अगर आपको संख्याएं दिख रही तो पहले ही हटा दो। पहले हटाने का मतलब ये कि जो संख्या आपको दिखे इन दोनों में जो कॉमन दिख रहा है, जैसे जीरो जीरो हमने कैंसिल कर दिया, अभी भी ये संख्या चार से तीन बार कैंसिल हो जाती, तो मैंने गुणा करके कैंसिल किया है, आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो। देखो एक सवाल में इसको, मतलब ये जो कैलकुलेशन एक बार और मैं क्लियर कर देता हूँ। एक तरीका तो ये है कि हमने गुणा करके किया है, दूसरा तरीका क्या होगा, आप बस यहाँ पर इस चार से चार तिया बारह गुणा कर दो, डायरेक्ट आपको नौ अनुपात आठ मिल जाएगा। तो जिस तरीके से आपको करना है करो, मैं ये नहीं बोल रहा आप इस तरीके से लिखो या फिर इस तरीके से लिखो, आपको जो मर्जी आए वो करो। बस हमें क्या करना है, इनमें से कॉमन वैल्यू हटाना है। दोनों के अंदर जो भी संख्या कैंसिल हो रही कैंसिल कर दो, नहीं समझ आता है तो गुणा कर लो, बारह का गुणा तीस हज़ार में कर दो, आठ का गुणा चालीस हज़ार में कर दो, फिर उसको रेशियो में कन्वर्ट कर दो। लेकिन आपको कैसे भी करके ये रेशियो तो बनाना ही पड़ेगा। आई बात समझ में? अगला सवाल देखते हैं। ए बी और सी क्रमशः बीस हजार, तीस हजार और चालीस हजार रुपए। ए बी और सी कितना लगाया इन्होंने, बीस हजार, तीस हजार व चालीस हजार।
क्रमशः छः, आठ व बारह महीनों के लिए लगाते हैं। यदि कुल लाभ आपका कितना है, बयालीस हजार रुपये, यदि कुल लाभ बयालीस हजार रुपये हो तो ए और बी के हिस्से का योग क्या होगा। क्या पूछा इसने, ए और बी के हिस्से का योग आपसे पूछ रहा है। तो ये योग अंतर जो भी है वो सब रेशो निकलने के बाद ही बना सकते हो, उससे पहले कुछ नहीं। तो आपको पहले क्या करना होगा, रेशो बनाना होगा। अब इसमें भी जब रेशो बना रहे हो तो मेन काम ये है कि आप अगर इसको इस तरीके से लिखते, जैसे मैं आपसे अगर बता दूं इनको रेशो में लेना है आपको, एक संख्या में दे रहा हूं जैसे बारह, पंद्रह, अठारह, अगर इसको आप रेशो में लेते हो तो क्या करते हो, जो संख्या से ये कैंसिल होता है वो कैंसिल करते हो तो ये तीन से कैंसिल हो जाएगा। तो आपको इनके अंदर भी वही करना है। अगर आपको अभी भी किसी को अगर ये समझ में नहीं आ रहा है कि हम रेशो कैसे ले रहे हैं, तो सीधा सा है कि इनको आपको रेशो में लिखना है। तो रेशो में जब लिखोगे तो आप देखो ये दस हजार से कैंसिल हो रहा है चार बार, तीन बार और दो बार हो रहा है। उसके बाद ये अभी भी दो से कैंसिल हो सकता है कि दो से ये कैंसिल हो जाएगा, दो एकम दो, दो चार आठ, दो दूनी चार, फिर तीन से भी कैंसिल हो रहा है। तो आप ऐसे भी कैंसिल कर सकते हो या फिर आप गुणा करके कैंसिल कर लो, तो ये हो जाएगा छः दूना बारह, ये कितना आ जाएगा तीन आठ चौबीस, बारह चार अड़तालीस। अब इसको अगर कैंसिल कर दो तो ये भी हो जाएगा बारह से एक बार, बारह से दो बार, बारह से चार बार। तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर कितना आ जाएगा, एक अनुपात दो अनुपात चार। ए को एक रुपये, बी को दो रुपये और सी को चार रुपये मिलेंगे। कब? जब इनका लाभ सात रुपये हो। कितना हो? सात रुपये। सात रुपये लाभ होगा तो एक दो चार उनको पैसा मिल रहा है, लेकिन यहां पर लाभ कितना बताया उसने, बयालीस हजार रुपये, तो एक रेशियो बराबर कितना आ जाएगा, छह हजार रुपये। अब सवाल आपको क्या बोल रहा है कि आपको यहां पर ए और बी के हिस्से का योग बताना है। तो आप ये देखो कि ए और बी के हिस्से का अगर योग देखा जाए तो एक प्लस दो कितना आ रहा है, तीन रेशियो। यदि एक रेशियो का मान छः हज़ार है तो तीन रेशियो का मान कितना आ जाएगा, इंटू छः हज़ार, तो ये हो जाएगा आपका अट्ठारह हज़ार रुपये। तो ये आपका आंसर होगा अट्ठारह हज़ार रुपये। समझ में आई बात? तो यहाँ पर कुल मिलाकर ये रेशियो आपको निकालना ही पड़ेगा, बिना इस रेशियो के इसका आंसर आप नहीं निकाल सकते। बस रेशियो निकालने का तरीका सबका अपना अपना होता है, या तो आप गुणा करके निकालो, इस तरीके से अंदर संख्याओं को कैंसिल आउट करके निकालो। तो जैसे आपको इजी लगे, जैसा आपको चाहे वैसे आप इसको सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बस हमें रेशो का मान आना चाहिए, रेशो निकालते आना चाहिए। इसलिए मैंने आपको रेशो पहले पढ़ाया है कि रेशो निकालना आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हो। ये जो लिखा है आप चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो कि ये संख्या इसके अनुपात में और ये संख्या इसके अनुपात में है। तो इसमें और भी अच्छा है आपको अनुपात लेना है, कैंसिल कर दो इसमें संख्या है, जैसे आपको ईजी लगे। क्लियर है? आगे बढ़ें।
अगला सवाल है आपका, अनिल एक व्यवसाय में तीन महीनों के लिए तीन हज़ार रुपये निवेश करता है, विजय छः महीने के लिए छः हज़ार रुपये और चारू बारह महीनों के लिए चौबीस हज़ार रुपये निवेश करते हैं। अनिल जो है, अनिल कितना लगा रहा है? तीन हज़ार रुपये कितने महीनों के लिए? तीन महीनों के लिए। फिर इसमें कौन है? विजय। विजय लगा रहा है छः महीनों के लिए छः हज़ार रुपये। और चारू, चारू कितना लगा रही है इसमें? चौबीस हज़ार रुपये। कितने महीनों के लिए लगाया उसने? बारह महीनों के लिए। अब उसने बताया थी वर्ष का कुल लाभ तीन लाख सॉरी तैंतीस हजार तीन सौ रुपये हो। वर्ष, यदि वर्ष का कुल लाभ, वर्ष का मतलब यह है, ध्यान रखना इसमें, जिस टाइम के अंदर वो पैसा लगा रहा है उस वर्ष की बात बोल रहा है। एक वर्ष तक पैसा लगा है क्योंकि चारों ने बारह महीने के लिए लगाया है। ये बात अलग है कि इन्होंने तीन महीने और छह महीने लगाए तो उनको प्रॉफिट उसी के अकॉर्डिंग मिलेगा। तो ये बोल रहा है तो विजय और अनिल के लाभ के हिस्से में अंतर क्या है? अंतर, योग सब बात का काम है। सबसे पहले आपको रेशो देखना है। तो रेशो कैसे निकालोगे? अभी मैंने बताया कि जीरो अगर आपको दिख रहा है तो ये हजार से कैंसिल हो रहा है तीनों। इसमें मैं डायरेक्ट बता दूं कि तीन से कैंसिल हो सकता है, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन चार बारह। अब ये कैंसिल नहीं होगा। आप अगर ये सोच रहे होंगे कि इसमें दो हैं, इसमें भी दो है, लेकिन इसके अंदर दो नहीं है ना, तो ये तीन है, इसमें तीन है, लेकिन इसके अंदर सॉरी इसमें तीन से भी कैंसिल हो जाएगा। अभी ये चौबीस है तो आप इसको तीन से भी कैंसिल कर सकते हो कि तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन आठ चौबीस। तो रेशो क्या बना आपका एक, यहाँ क्या है दो दूना चार, ये कितना आ जाएगा चार आठ बत्तीस। ये जो तरीका है ये बहुत अच्छा तरीका, अगर आप ये समझ जाते हो कि अंदर आप कैंसिल करो संख्याओं को और फिर उसका गुणा कर दो। कैसे किया हमने, तो जो भी इनके अंदर कॉमन दिखे आप उनको कैंसिल करो। सबसे पहले हमने जीरो हटाया, उसके बाद हमने देखा कि ये संख्या किससे कैंसिल हो सकती है, तो तीन से कैंसिल हो रहा था कि तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन चार बारह। ऐसा नहीं कि इस बारह को कैंसिल करो, आप चौबीस भी कर सकते थे पहले से। फिर हमने देखा कि इसमें फिर तीन से कैंसिल हो रहा है तो तीन छः चौबीस से कैंसिल हो गया। अब दो से कैंसिल नहीं होगा, कारण क्या है, इसके अंदर दो नहीं है, इन दोनों में तो दो है लेकिन उस, उसमें नहीं है, तो आप उसको कैंसिल नहीं कर सकते हो। तो रेशो क्या बना आपका कि ए अनुपात बी अनुपात सी, एक अनुपात चार अनुपात बत्तीस। ध्यान रखना अगर ये रेशो नहीं समझ आ रहा है तो गुणा कर लेना, तीन तिया नौ, छः छः छत्तीस और बारह और चौबीस का गुणा कर लेना वन नाइन्टी टू जो भी आता है, ठीक है। अब इसमें ये रेशियो आपको मिला है तो इसमें ए को एक रुपए, बी को चार रुपए और सी को बत्तीस रुपए कब मिल रहा है, जब इनका योग कितना हो थर्टी सेवन।
अब इसमें ये थर्टी सेवन रुपीज़ आपका प्रॉफिट जो है वो कब है, जब हम रेशियो में बात कर रहे हैं। वास्तविक लाभ कितना दे रहा है ये तैंतीस हजार तीन सौ, तो ये सैंतीस बराबर है तैंतीस हजार तीन सौ के, तो एक रेशियो बराबर कितना आएगा, तो सात के टेबल में तीन कब आता है, तो नौ सात तिरसठ होता है, तो सीधा आपको नौ से कैंसिल करना है। नौ से कैंसिल करके देखो कि सैंतीस जो है इसमें अगर नौ करते हो तो सात नौ तिरसठ, तीन नौ सत्ताईस और छः तैंतीस, मतलब आपका ये जो कैंसिल आउट होगा कितनी बार होगा, ये नौ बार, मतलब एक रेशो बराबर नौ रुपये। कभी भी गुणा करते हो ना इस तरीके से देखा करो कि यूनिट डिजिट तीन जो है वो कब आएगा, तो सात का जब टेबल आप पढ़ते हो, सात का पहाड़ा जब पढ़ते हो तो उसके अंदर तीन कब आता है, जब आपको नौ बार उसका गुणा करते हो, नौ सात तिरसठ होता है, उसके अलावा आपको तीन कहीं नहीं मिलेगा। तो सीधे नौ से कैंसिल गुणा करके देखो, नहीं मिल रहा है तो सीधे फिर उन्नीस पे चले जाना, बीच की संख्याओं को टच मत करना, कोई मतलब नहीं क्योंकि तीन बनेगा ही नहीं। एक रेशो बराबर नौ सौ आ गया। इसने बोला है कि विजय और अनिल, विजय और अनिल, सॉरी ये विजय है, ये विजय है, तो विजय और अनिल के हिस्से में अंतर कितना है, तो अंतर अगर आप देखते हो तो चार माइनस एक कितना अंतर आ रहा है आपका तीन। एक रेशियो बराबर यदि नौ सौ है तो तीन रेशियो का मान कितना आ जाएगा, सत्ताईस सौ रुपये। तो ये आपका आंसर होगा। समझ में आई बात? तो सीधा सीधा रेशियो आपको पकड़ना है कैसे भी करके, उसके बाद ही ये सवाल लास्ट वाले जो सवाल ये पूछ रहा है, जो प्रश्न पूछ रहा है वो आप सॉल्व कर पाओगे। चाहे वो योग पूछे, चाहे अंतर पूछे, किसी एक व्यक्ति का मान पूछे, तो वो सब कब, जब आप ये रेशो बनाते हो। रेशो बनाने के तरीके मैंने दोनों बता दिए हैं, या तो आप गुणा करके कैंसिल करो या फिर इस तरीके से कैंसिल कर लो। आगे बढ़े, अगला है आपका ए और बी क्रमशः बीस हजार व तीस हजार रुपये लगाकर एक व्यवसाय शुरू करते हैं। ए और बी क्या कर रहे हैं, बीस हजार और तीस हजार रुपये लगाकर एक व्यवसाय शुरू करते हैं। अब उन्होंने क्या गड़बड़ की, दो महीने बाद ए दस हजार रुपये और लगा देता है, जबकि बी दस हजार रुपये निकाल लेता है। एक साल बाद कुल लाभ नब्बे हजार रुपये है, तो आपको ए का हिस्सा बताना है। अब होगा क्या इसमें, मैंने आपको बताया कि पैसा जितने समय तक रहेगा प्रॉफिट उसी के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। तो यहां पर क्या किया इन्होंने, पैसा तो लगाया लेकिन पूरे समय तक एक ही तरीके का पैसा नहीं रहा, मतलब उनकी जो पूंजी है वो एक जैसी नहीं थी, उनकी पूंजी क्या हो गई, कम ज्यादा हो गई। उन्होंने पूंजी क्या की है, तो उन्होंने पूंजी के अंदर क्या किया है, चेंज किया है। उन्होंने पैसा लगाया बीस हजार और तीस हजार रुपए, लेकिन दो महीने के बाद ए ने दस हजार रुपए और लगा दिए और बी ने दस हजार रुपए निकाल लिए। अगर वो वहां पर पैसा लगा रहे और निकाल रहे हैं, मतलब उन्होंने बीच में जो उनका एक लिंक था वो तोड़ दिया। कहने का मतलब ये है कि जो पैसा उन्होंने स्टार्टिंग में लगाया था, अगर ये पूरे समय तक होता तो हम इसके अकॉर्डिंग रेशियो को चेक करते, लेकिन उसने क्या किया, बीच में जाके पैसे को चेंज कर दिया।
तो बीस हजार और तीस हजार की अगर बात करें तो ये पैसा केवल और केवल दो महीने तक रहा है। जो पैसा वाकई में उन्होंने लगाया था वो कितने महीने तक रहा है, उन्होंने दो महीने के बाद कुछ भी चेंज किया है, मतलब ये पैसा तो दो महीने तक रहा है। उसके बाद क्या किया, तो जैसे ही वो यहां पर कुछ चेंज कर रहे हैं उसमें उनका प्रॉफिट का जो रेशियो रहेगा वो चेंज हो जाएगा। चेंज होने का मतलब ये है कि अब उनको बीस और तीस के हिसाब से प्रॉफिट नहीं बटेगा, अब बटेगा किस हिसाब से, तो जो भी उन्होंने यहां पर चेंज किया है। तो कुल मिलाकर ये जो चेंज होता है, इस चेंज होने का मतलब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि पहले बिजनेस वो बीस हजार और तीस हजार से कर रहे थे, उन्होंने वहां का प्रॉफिट तो रोक दिया, फिर नया बिजनेस शुरू कर दिया, मतलब बिजनेस का मतलब अलग पैसा उन्होंने वापस से इन्वेस्ट कर दिया। तो आप खुद बताओ कि ये अगर लगाया तो ये तो दो महीने तक रहा है, जैसे ही पैसा चेंज किया तो उनका इन्वेस्टमेंट क्या हो गया, यहां पर तीस हजार हो गया और ये कितना हो गया, बीस हजार हो गया है। तो अब जो उनको प्रॉफिट मिलेगा वो कैसे मिलेगा, तो अब वो तीस हजार और बीस हजार के अकॉर्डिंग मिल रहा है। उसने दस हजार और लगाया तो तीस कर दिया, इसने दस हजार निकाल दिया तो बीस हो गया। तो अब इनको जो भी मिलेगा वो उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। कुल मिलाकर ये दो अलग अलग बिजनेस मान के चलिए एग्जाम्पल के तौर पर कि पहले उन्होंने इतना इन्वेस्ट किया था तो इसका रेशियो उसके अकॉर्डिंग उनको दे दिया जाएगा। बस उन्होंने यहाँ पर हिस्सा बांटा नहीं था, वो सोच रहे थे कि पूरा हम एक साथ मिलकर उसका हिस्सा बांटेंगे। अब यहाँ बात आती है कि इनका समय जो वो कितना है, तो इसने बोला है कि एक साल बाद, एक साल मतलब बारह महीने, तो बारह महीने में दो महीने तो उनके निकल चुके हैं, तो जो पैसा उन्होंने बाद में लगाया वो दस दस महीने तक उन्होंने वहां पर रखा था। अब इसमें क्या होगा, तो सीधा सा यह है कि पहले बिजनेस में जो भी प्रॉफिट होगा वो उसके अकॉर्डिंग यहाँ चेंज होगा और जो बाद वाला प्रॉफिट है वो यहाँ होगा। अब बाद में क्या करेंगे, दोनों प्रॉफिट को हम जोड़ देंगे, तो यहाँ जो भी होगा। अब इसमें कैंसिल कैसे करोगे वो बात अच्छे से समझ लो कि जैसे हम दो अलग अलग ले रहे थे, मान लो ये चीज़ें नहीं होती तो ए और बी में हम क्या करते हैं, इसमें कॉमन वैल्यू ढूंढते। लेकिन आप इसको ये देखो कि एक तरीके से ये पूरी इक्वेशन है, तो पूरी इक्वेशन अगर लिखी जाए, जैसे आपसे मैं बोल दूं कि पंद्रह प्लस सत्रह अनुपात बीस प्लस चार, इसको आप रेशियो में बनाओ, तो क्या आप डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हो क्या इसको? मान लो यहां पर आपको पंद्रह की जगह अगर सोलह लिख दूं मैं, ये मैंने सोलह लिख दिया, कुछ भी लिख दिया, तो ये आप डायरेक्ट कैंसिल नहीं कर सकते हो कि यहां जैसे ये मैंने बारह लिख दिया, तो ऐसा नहीं कि तीन से चार बार और तीन से पांच बार कैंसिल कर दोगे। क्या करते हैं, तो पहले हम इसको जोड़ते हैं और फिर इसको कैंसिल करते हैं। तो कोई भी वैल्यू अगर दी जाए ना तो आप उसको कैंसिल तभी कर सकते हो, उसको रेशियो में तभी लिख सकते हो जब पूरा नंबर लिखा जाए। क्योंकि रेशियो का मतलब मैंने आपको क्या बताया था कि अनुपात में अगर कोई संख्या आप लिख रहे हो तो उसका मतलब ये होता है कि आप उसका एच सी एफ वन बना रहे हो, और अगर इस तरीके से संख्या अलग अलग है तो उसका कभी भी एच सी एफ निकलता नहीं है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको कैंसिल करेंगे। अब कैंसिल जब कर रहे हो तो ध्यान रखना कि इसमें ये जो लिखा है आप इसको या तो गुणा करके जोड़ के फिर कैंसिल करो, या फिर इन चारों के अंदर कॉमन वैल्यू ढूंढ लो।
यहां जैसे चार जीरो है, यहां पर भी है, यहां पर भी और यहां पर भी है। ध्यान रखना चारों के अंदर होना जरूरी है। अगर यहां पर बीस हजार ना होते हुए अगर यहां पर हम ये लिख देते कि यहां पांच हजार दो सौ सैंतीस ऐसा कुछ वर्ड अगर लिख देते संख्या, तो फिर ये कैंसिल नहीं होता। हालांकि ऐसा एग्जाम में नहीं पूछते हैं, उल्टा सीधा नंबर कभी नहीं आता है, क्योंकि अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो वो कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग सवाल देते हैं, ये उल्टा सीधा नंबर नहीं देते हैं कि यहाँ कुछ भी दे दे। वो नंबर ऐसा होगा कि आप इजीली कैलकुलेट कर पाओगे, पर उसमें वो बस आपको सवाल को घुमा फिरा के दे देता है। तो ये ध्यान रखो कि चारों के अंदर कॉमन होना जरूरी है। मान लो अगर सी और डी भी आ जाए तो चार तो ये प्लस दो ये, तो इन सभी के अंदर कॉमन होना जरूरी है। तो यहां हमने क्या किया, सभी के अंदर देखा कि सभी के अंदर हमें जीरो दिख रहा था, कैंसिल कर लिया। आप ये बताओ कि अभी भी इसके अंदर क्या कॉमन हो सकता है, तो सभी सभी पार्ट, चार पार्ट बन रहे हैं, सभी के अंदर अगर ध्यान से देखोगे तो दो आपको अभी भी दिखेगा। कैसे? दो यहां पर भी है, दो यहां पर भी है, दो यहां पर भी और यहां पर भी है। तीन की अगर बात करें तो तीन यहां पर है, यहां पर है, लेकिन इन दोनों में नहीं है, तो आप इसको कैंसिल नहीं कर सकते हो। अब इसको क्या करोगे तो गुणा कर दो, ये गुणा जब करोगे कितना आ जाएगा चार, कितना आएगा चार प्लस ये कितना आ जाएगा आपका तीस। इसी तरीके से छः प्लस बीस, तो ऊपर तो बना आपका चार और तीस चौंतीस, और ये कितना है छब्बीस, ये आपका चौंतीस बनेगा यहाँ पर, और ये कितना बनेगा छब्बीस। क्या किया हमने तो इधर की संख्या गुणा और इधर की संख्या गुणा और उसको जोड़ दिया, तो ये हो जाएगा आपका दो से सत्रह बार, दो से तेरह बार। तो ए और बी का जो अनुपात है वो किसे किसके अकॉर्डिंग बटेगा, सत्रह और तेरह के अकॉर्डिंग। सत्रह रुपये ए को मिलेगा, तेरह रुपये बी को मिलेगा। कुल मिलाकर कब मिलेगा, जब आपका प्रॉफिट कितना हो तीस रुपये, लेकिन आपका प्रॉफिट तीस रुपये नहीं है। सवाल आपको प्रॉफिट कितना बता रहा है नब्बे हजार रुपये, तो एक रेशियो बराबर कितना आ जाएगा आपका तीन हजार रुपये। यदि एक रेशियो बराबर तीन हजार रुपये है तो वो आपसे पूछ रहा है कि ए का हिस्सा क्या होगा, तो ए कितना है आपका सत्रह, तो ये हो जाएगा गुणा में तीन हजार, सत्रह तिया इक्यावन, तो आपका आंसर हो जाएगा फिफ्टी वन। आई बात समझ में? सबसे इंपॉर्टेंट, जब पैसा चेंज हो रहा है, मान लो इसमें फिर वो दो महीने बाद वापस से पैसा निकाल या लगा देते, तो फिर हम इसको तीन पार्ट में लिखते। तो जितने प्लस लग जाते हैं, मान लो बीच में प्लस लगा दिया आपने, तो प्लस जैसे ही लगेगा वो अलग अलग पार्ट बन जाएगा, और सभी के अंदर कॉमन होना जरूरी है, तभी आप उसको रेशो में लिख पाओगे। नहीं समझ आता है कुछ भी तो सीधा सा है, ये पूरी इक्वेशन एक साथ सॉल्व कर लो। दो का गुणा बीस में करोगे चालीस हजार, इधर आ जाएगा आपका तीस हजार, फिर उसका आपस में ऐड कर लेना, ठीक है। फिर उसको ऐड करके फिर उसको कैंसिल कर देना, वहां से आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर हुई बात? आगे बढ़े।
ए और बी क्रमशः चालीस हजार व पचास हजार रुपये लगाकर एक व्यापार प्रारंभ करते हैं। चार महीने बाद ए दस हजार रुपये और लगा देता है, जबकि बी दस हजार रुपये निकाल लेता है। एक साल बाद कुल लाभ इक्यासी हजार रुपये है, तो बी का हिस्सा क्या है? ये तो सब बात की बात है, दोनों चीज़ें पहले ऊपर का समझ लो। इसने चालीस लगाया और पचास लगाया, कितने महीने के बाद? चार महीने के बाद, मतलब चार महीने तक तो ये पैसा इनका रहा। चार महीने के बाद क्या किया, तो ए ने दस हजार रुपये और लगा दिए, ए ने दस हजार रुपये और लगा दिए। अगर दस हजार रुपये और लगाता है मतलब कितना हो जाएगा, पचास हजार रुपये। और बी जो है वो दस हजार रुपये निकाल लेता है, पचास था, दस अगर निकाले तो कितना आ जाएगा, चालीस हजार रुपये। अब साल के बाद की बात की, एक साल के बाद, तो सीधा सा है कि चार महीने तो निकल चुके थे, तो बारह में से चार अगर निकल गए तो कितने बचे हैं, आठ महीने। बस इक्वेशन सेम वही बन गई है। तो क्या करोगे, इसमें से वही कॉमन वैल्यू हटाना है, तो सबसे पहले तो आप जीरो हटा दो। सबसे पहला काम यही करना है कि आप जीरो काउंट करके हटा दो। चार चार जीरो सभी में तो उसको पहले ही हटा दो, क्योंकि जीरो से कैलकुलेशन बहुत बड़ी दिखती है। जीरो हटेगा तो क्या बचा, यहाँ पर चार चार, उधर पाँच आठ, पाँच चार, चार आठ। अगर अभी भी आपको दिख रहा है तो चार सभी के अंदर है, यहाँ चार है, यहाँ चार दूना आठ हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, ये चार दूना आठ हो जाएगा। क्या बचा अंदर, तो इधर देखो यहाँ पे केवल चार बचा है, इधर कितना बचा है, पाँच दूना दस बचा है, यहाँ पर पाँच बचा है, चार दूना आठ बचा है। तो जब इसको ऐड करोगे तो ये चार और दस कितना हो जाएगा, चौदह, पाँच और आठ तेरह। तो ये अनुपात होगा चौदह अनुपात तेरह। तो ए और बी के हिस्से का अनुपात कितना आ गया है, चौदह अनुपात तेरह। ए को चौदह रुपये, बी को तेरह रुपये। कब, जब आपका प्रॉफिट कितना हो, सत्ताईस रुपये। लेकिन आपका प्रॉफिट सत्ताईस नहीं, कितना है, इक्यासी हजार रुपये। तो सत्ताईस रुपये बराबर है इक्यासी के, तो एक बराबर कितना आ जाएगा, सत्ताईस तिया इक्यासी। एक रेशो बराबर यदि तीन हजार रुपये है, तो आपसे ये पूछा इसने कि बी का हिस्सा क्या होगा, तो बी का हिस्सा कितना आपके पास, तेरह, तो गुणा में तीन हजार, तो यह आ जाएगा आपका उनतालीस हजार रुपये। तो क्या आंसर होगा आपका, उनतालीस हजार रुपये, ये आपका आंसर है। आई बात समझ में? तो हमने क्या किया है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा। खासकर जैसे ही प्लस लगता है वो अपने आप में एक पार्ट बना देता है, मतलब अपने आप में एक अलग से इन्वेस्टमेंट हो जाता है, क्योंकि इतना पैसा था उसके अकॉर्डिंग तो उन्होंने चार महीने तक प्रॉफिट का रेशियो बना दिया, फिर उसके, उसके बाद क्या किया उन्होंने, तो पैसा चेंज कर दिया है। तो पहले इसके अकॉर्डिंग मिल रहा था, अब इन्वेस्टमेंट उसका बढ़ गया है तो उसका रेशियो भी बढ़ जाएगा। यहाँ उसका इन्वेस्टमेंट क्या था, ज़्यादा था, यहाँ कम हो गया, तो पैसा उसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। समझ रहे बात को? तो इसमें ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है।
तो यहाँ आज की क्लास हम समाप्त करते हैं, और भी आगे हम कई सारे सवाल इसके अंदर करने वाले हैं। partnership फिर बता रहा हूँ, रेशो का ही एक पार्ट है, हम इसके अंदर कहीं ना कहीं जाके रेशो यूज़ करते ही हैं, रेशो का यूज़ होना ही होना है। फाइनली आपका जो भी आंसर आएगा वो रेशो के ऊपर ही बेस्ड होगा। तो जो भी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, आज जो मैंने बताई है कुछ चीज़ें वो आप अच्छे से समझिएगा, उसको वापस से रिपीट कीजिएगा, थोड़ा सा उसमें आप प्रैक्टिस कीजिएगा कि कैसे इसमें हम रेशो बना रहे हैं। दोनों तरीके, गुणा करके निकालने वाला और ये जो तरीका मैंने बताया ये वाला। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।